अब आइए नेक्स्ट आइडिया की तरफ मूव करते हैं, है ना, टाइप टू प्रॉब्लम। अब देखो type two problem is based on another property that is base change formula, है ना। अब पहले देखते हैं कि फॉर्मूला क्या कहता है और फिर देखेंगे कि अप्लाई कैसे करते हैं। तो फॉर्मूला बहुत ही सिंपल है। फॉर्मूला कहता है कि अगर आपके पास ऐसा है log of three to the base two और आपको ऐसा लगता है कि नहीं क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए मुझे बेस चाहिए टेन, तो आप थ्री को लिखिए, यहाँ बेस टेन लगा दीजिए और डिवीजन के अंदर जो बेस के अंदर था उस नंबर को लिखिए log में और फिर बेस टेन लगा दीजिए। आपको लगता है नहीं नहीं टेन नहीं, मुझको इसकी जगह ट्वेंटी चाहिए था, तो आप ट्वेंटी भी लिख सकते हैं, कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। तो इसको आपने यहाँ पे ट्वेंटी लिख दिया and log of two to the base twenty लिख दिया, हमारे पास ये आंसर आ गया। तो इस तरीके से हम इस तरह के क्वेश्चंस को अप्रोच, इस तरह से इस प्रॉपर्टी को अप्रोच कर सकते हैं। अब आइए इस प्रॉपर्टी का प्रूफ देखते हैं। तो प्रूफ बहुत टफ नहीं है, बहुत सिंपल प्रूफ है इसका। तो अगर हमने बोला let us say log of m to the base b, इसको हम मान लेते हैं z, इसको z मान लिया, और चूंकि हमें सबको a के टर्म्स में कन्वर्ट करना है तो let us assume a is equal to m is equal to a raise to the power x, n is equal to a raise to the power y। मतलब अगर मैं log of m to the base a लिखूंगा तो x आ जाएगा। सिमिलरली अगर मैं log of n to the base a लिखूंगा तो y आ जाएगा। जब मेरे पास ये दोनों बातें आ गई तो अगर मेरे पास पहला ये एक्सप्रेशन था तो अपनी बेसिक डेफिनेशन का यूज़ करके एक और चीज़ लिख सकता हूँ। मैं लिख सकता हूँ m will be equal to nothing but b raise to the power z, है ना। ये हमारी बेसिक डेफिनेशन थी जहाँ से हमने चैप्टर स्टार्ट किया था। अगर हमने इसको ऐसा लिख लिया तो m को हम सब्सटीट्यूट कर देते हैं a raise to the power x और b को सब्सटीट्यूट कर देते हैं a raise to the power y। अगर मैंने ऐसा किया तो आप देख सकते हैं a raise to the power x will be equal to a raise to the power y z और x will be equal to y z। और यहाँ से ही हम ये बात कह सकते हैं कि z will nothing nothing but equal to x by y, है ना। इसको इस तरीके से एक्सप्रेस किया जा सकता है। और चूंकि हमने इसको ऐसा लिख लिया है तो x की वैल्यू भी डाल देते हैं। तो x की वैल्यू देखिए क्या थी, तो x is nothing but log of m to the base a and y क्या था, log of n to the base a, है ना। यहाँ से हमारे पास हमारे z की या log of m to the base b की वैल्यू, है ना। तो इस तरीके से हमने इस एक्सप्रेशन को प्रूव कर दिया। तो expression is not something very difficult to prove but very useful thing. क्यों यूजफुल है? देखिए, अगर आपको log की कभी भी कोई भी प्रॉपर्टी कहीं पे लगानी है तो बेस तो सेम होना चाहिए, लेकिन अगर क्वेश्चन में अलग अलग बेस दिए तो हम फिर मनूवर कैसे करेंगे? तो मनूवर करने के लिए आपको पहले बेस सेम करना पड़ेगा और बेस सेम करने के लिए हमें बेस चेंज फॉर्मूला लगाना पड़ेगा। तो ये इस प्रॉपर्टी का बैकग्राउंड है जो आपको एज अ स्टूडेंट पता होना चाहिए ताकि आप इसको फास्ट और एफिशिएंटली अप्लाई कर पाए। नेक्स्ट चीज़ है कि इसकी कोरोलरी भी है। कोरोलरी क्या बात कहती है, आइए इस कोरोलरी को भी देखते हैं जो यहाँ पे लिखी हुई है। उसने बोला कि अगर हम फ्लिप कर दें, <laughs> इंटरेस्टिंग आइडिया है ये, अगर हम फ्लिप कर दें तो जैसे मेरे पास था log of three to the base two, और मैं फ्लिप कर दूं, मैं थ्री की जगह टू लिखूं, टू की जगह थ्री लिखूं, मैं क्या कर सकता हूँ, देखिए बेस को ही थ्री बना देता हूँ। तो log of three to the base three and log of two to the base three, मैंने इसको ऐसा लिख दिया। अगर मैं इसको ऐसा लिखूंगा तो देखो number to the same base in the numerator will become one, और जो डिनोमिनेटर में क्वांटिटी लिखी हुई है that will become two to the base three. तो आप ऐसा समझ सकते हैं कि नंबर फ्लिप हो गए, है ना, base and number have flipped inside log. अगर ऐसा होगा तो नंबर will और log will go to the denominator. तो ये चीज़ हम यहाँ पे क्लियरली ऑब्जर्व कर सकते हैं। अब इसकी एप्लीकेशन की तरफ चलते हैं कि आइडिया को हम अप्लाई कैसे करेंगे। देखिए क्वेश्चन है और प्रॉब्लम क्या है इस क्वेश्चन के अंदर, अगर मैं पहला वाला टर्म देखूं तो इसके बेस के अंदर टू लिखा हुआ है और दूसरा वाला टर्म देखो तो बेस में थ्री लिखा हुआ है। मतलब इसमें कोई भी किसी भी तरह की प्रॉपर्टी लगाना पॉसिबल नहीं है, क्योंकि प्रॉपर्टी लगाने के लिए बेस सेम होना जरूरी है। यहाँ तो बेस ही सेम नहीं हो रहा। तो फिर इसके अंदर हम क्या कर सकते हैं, तो इसके अंदर आप क्या कर सकते हो, Base Change Formula लगा सकते हो। तो मैंने क्या बोला था, एक हमने कोरोलरी देखी थी कि अगर हमारे पास यहाँ ए था यहाँ बी था, तो अगर मैं इसको रेसिप्रोकल में लिखूँ तो मैं बेस और नंबर को एक्सचेंज कर सकता था। मैं इस क्वेश्चन में इस आइडिया का यूज़ करूंगा। और मेरा जो पहला टर्म है that is log of thirty six to the base two, ये वन बाई में दे रखा है, तो मैं इसको उल्टा अप्लाई कर सकता हूँ। तो इनफैक्ट अगर मैं अप्लाई करूँ तो मैं ऐसा लिख सकता हूँ log of thirty six to the base two is nothing but one by log of two to the base thirty six. मैं ऐसा अप्लाई कर सकता हूँ। और अगर मैं अप्लाई करूँगा तो मेरे पास आ गया first term log of two to the base thirty six. Similarly दूसरे टर्म को भी हम ऐसे ही लिख सकते हैं log of three to the base thirty six. वैसे लिखने का मुझे फ़ायदा क्या हुआ, देखिए अब बेस सेम हो गया है और अब मैं properties लगा सकता हूँ। तो addition of numbers can be written as multiplication, इसको मैंने लिखा टू इंटू थ्री, है ना, और two into three will become six, तो ये बन गया log of six to the base thirty six, है ना। और अगर ये ऐसा है तो हम इसको फर्दर लिख सकते हैं log of six to the base six square, है ना, और ये टू बाहर चला गया तो one by two log of six to the base six, this becomes one by two. तो हमारा आंसर क्वेश्चन का आ गया वन बाई टू। तो आप देख सकते हैं इस क्वेश्चन के अंदर जो इंपॉर्टेंट बात थी जो आपको समझनी है एज अ स्टूडेंट कि जब तक बेस सेम नहीं है, है ना, तब तक आप कोई भी प्रॉपर्टी log की नहीं लगा सकते, और बेस सेम करने के लिए base change formula will become very important. आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इस क्वेश्चन के अंदर हमें ये दे रखा है log of five to the base three into log of twenty seven to the base twenty five. तो आप क्या कर सकते हैं, सबका बेस टेन कर देते हैं, हो सकता है कुछ चांसेस बन जाए किसी तरह के सिंप्लीफिकेशन की। तो मैंने किया इसमें इस तरीके से कि पहले वाले को लिखा log of five to the base ten, दूसरे वाले को लिखा log of 3 to the base 10। ये जो मेरे पास मल्टीप्लिकेशन में था इसको हम लिख सकते हैं 27 to the base 10 and divide by log of 25 to the base 10। हमने इसको इस तरीके से लिख लिया। ऐसा लिखने के बाद हमने क्या किया, इसके अंदर थोड़ी सी properties लगाई, है ना, और हमने इसी चीज़ को log of 27 to the base 10 को हम क्या लिख सकते हैं, देखिए this can be written as log of 3 cube to the base 10, और सिमिलरली ये log of 25 जो लिखा था इसको हम लिख सकते हैं 5 square to the base 10। और इसके बाद I guess आपको दिख गया होगा कि क्या करना चाहिए। इस 3 और 2 को बाहर निकाल लेते हैं। अगर निकालेंगे तो ये आ गया log of 5 to the base 10, ये आ गया log of 3 to the base 10, ये 3 यहाँ पे आ गया, 2 यहाँ पे आ गया, and this became log of 3 to the base 10 by log of 5 to the base 10, है ना। आप ऐसा होने के बाद आप देख सकते हैं ये दोनों टर्म कैंसिल आउट हो जाएंगे और सिमिलरली ये दोनों टर्म भी कैंसिल आउट हो जाएंगे, और होने के बाद आपके पास आंसर आ जाएगा 3/2। ये हमारा आंसर। तो क्वाइट सिंपल क्वेश्चन है ना, लेकिन सिंप्लीफाई करने के लिए इंपॉर्टेंट बात क्या थी, बेस सेम करना, है ना। इस बात का आपको ध्यान रखना है और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है। अगर इसको अपने दिमाग में रख के काम करेंगे तो क्वेश्चंस भी होंगे और आंसर्स भी आएंगे। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। ये बहुत ही फेमस क्वेश्चन है। Log of 2 to the base 3, 3 to the base 4, ऐसे 10 टू द बेस 11 तक जा रहे हैं और सिंप्लीफाई करने के लिए बोला जा रहा है। तो हम इस क्वेश्चन को किस तरीके से करेंगे, again same technique, make the base same and यहाँ पे 10 लगा सकते हैं। तो log of 2 to the base 10 by log of 3 to the base 10 into log of 3 to the base 10 by log of 4 to the base 10, है ना, ऐसे जा रहा है log of 10 to the base 10 by log of 11 to the base 10 तक। अब जैसे ही हमने देखा तो ऑल्टरनेट टर्म्स कैंसिल आउट होते चले गए and ultimately you are left with log of 2 to the base 10 by log of 11 to the base 10। वापस से हम रिवर्स फॉर्मूला लगा सकते हैं। देखिए इसको उल्टा लिख लेते हैं, पहले हम सीधा लगा लेते हैं, फॉर्मूले को उल्टा लगाएंगे और हम लिख सकते हैं log of 2 to the base 11। तो हमने क्या किया, हमने ये फॉर्मूला लगाया log of m to the base a by log of n to the base a can be written as log of m to the base n। उल्टा कर दिया, है ना, इस फॉर्मूले को उल्टा अप्लाई कर दिया और यहाँ से हमारा आंसर आ गया, है ना। तो सिंपल क्वेश्चन है, लेकिन कई एग्जाम्स में कई जगह क्वेश्चन पूछा गया है। आइए एक और क्वेश्चन देखते हैं ना। अब इसके अंदर हमारे पास क्या दे रखा है, देखिए log of 16 to the base 6 दे रखा है, log of 27 to the base 12 की वैल्यू दे रखी है और वहां से पूछ रहा है कि इसकी वैल्यू क्या होगी, ये आपको बताना है। तो अब ऐसे क्वेश्चन को करने के लिए आपको ये तो समझ में आ ही रहा है, कहीं ना कहीं हमको सिंप्लीफाई करके इस तरह से लेके आना है कि सारी चीज़ें सारी चीज़ें हम एक ही फॉर्म में एक्सप्रेस कर पाएँ।
तो जो तरीका सिंप्लीफाइड यहाँ पे समझ में आता है कि पहले अगर हम क्वेश्चन को सिंप्लीफाई करें, 16 टू द बेस 6 को, 16 को हम लिख लेते हैं 4 स्क्वायर, और इवन बेटर हम इसको लिख सकते हैं 2 raise to the power 4 to the base 6। तो हम 4 को बाहर निकाल सकते हैं, it becomes log of 2 to the base 6, है ना। इसको भी हम लिख सकते हैं, देखिए log of 2 to the base 10 by log of 6 to the base 10, है ना। और फाइनली हम इसको एक्सप्रेस कर सकते हैं log 2 to the base 10, और 6 वाले को भी हम लिख सकते हैं 2 into 3 to the base 10, है ना। और फाइनली इसको हम ऐसे लिख सकते हैं 4 times log of 2 to the base 10 by log of 2 to the base 10 plus log of 3 to the base 10, है ना। यहाँ तक हमने इसको एक्सप्रेस कर लिया। अब देखते हैं कि हमको जो दे रखा है वो क्वांटिटी क्या दे रखी है। अगर ये जो क्वांटिटी दे रखी है इसको भी हम थोड़ा सिंप्लीफाई करें तो हम कहाँ तक पहुँच पाएँगे। तो अगर हम यहाँ से शुरू करें log of 27 to the base 12, तो इसको हम लिख सकते हैं log of 3 cube to the base 12, इसको लिख सकते हैं 3 log 3 to the base 12। आगे हम सारे ही बेस को 10 में कन्वर्ट कर लेते हैं, तो ये हो गया 3 to the base 10 by log of 12 to the base 10, है ना। और यहीं से हमने बोला देखो इसको लिख सकते हैं 3 times log of 3 to the base 10 by नीचे वाली क्वांटिटी को हम लिख सकते हैं log of 4 to the base 10 plus log of 3 to the base 10, है ना? ऐसा हम इसको लिख सकते हैं। ऐसे लिखने का फ़ायदा क्या हुआ देखिए, अब इसको थोड़ा और सिंप्लीफाई करेंगे तो होगा 3 times log of 3 to the base 10 by, है ना, इसको हम लिख सकते हैं 2 टाइम्स log ऑफ, देखो 4 को 2 स्क्वायर लिख लिया है ना, तो 2 to the base 10 plus log of 3 to the base 10, है ना। 4 को हमने 2 स्क्वायर लिखा, वहाँ से मैंने उसे 2 इंटू log 2 लिख लिया। अब इसकी वैल्यू ए है। अब हमने क्या किया, देखो हमें अगर यहाँ पे जो मेरा क्वेश्चन था इसको मैं रिविजिट करूँ तो मैं इसको ऐसे log 2 को अगर log 3 से डिवाइड कर दूँ तो मेरे पास आ जाएगा log 2 टू, है ना, by log 3 divide by log 2 to the base 10 by log 3 plus 1, ऐसा आ सकता है। तो अगर मुझे कोई ये बता दे कि log 2 बाय log 3 की वैल्यू क्या होती है तो मेरा काम बन जाएगा, और वो मैं यहाँ से निकाल सकता हूँ जो कंडीशन मेरे पास है। मैंने क्या किया, इसके अंदर भी log 3 से डिवाइड किया तो हमारे पास आ गया यहाँ पे 1, and here we can get 2 times log of 2 by log 3 plus 1 is equal to a. तो अगर मैं इसकी वैल्यू निकाल के यहाँ सब्सटीट्यूट कर दूँ तो मेरा आंसर आ जाएगा, तो टफ नहीं है। अगर मैं इसको ही, ये जो हमारे पास क्वांटिटी है इसको मैं अगर x मान लूँ तो this is nothing but 3 by 2 times x plus 1 is equal to a.
और यहीं से अगर हम देखें तो टू एक्स प्लस वन है ना, two x plus one by three will be equal to a, या अगर हम क्रॉस मल्टीप्लाई कर दें should be equal to one by a. अगर हम क्रॉस मल्टीप्लाई कर दें इसी के अंदर तो हम इसको लिख सकते हैं, देखिए है ना, twice of x plus one is equal to three by a, और यहाँ से हमारे पास एक्स की वैल्यू आ गई, that is three by a minus one into one by two. ये एक्स लेते हैं और यहाँ पे सब्सटीट्यूट कर देते हैं। तो इफ आई सब्सटीट्यूट दिस, आपके पास आ जाएगा four times one by two times three by a minus one by one by two times three by a minus one plus one. If you simplify this, what you will get? You will get four times three minus a by three plus a. ये हमारा आंसर है। तो इस क्वेश्चन को हमने कैसे किया? अगेन मैंने क्वेश्चन जो था सिक्सटीन टू द बेस सिक्स है ना, उसको थोड़ा सा सिंप्लीफाई कर लिया, log of two by log of three का रेशो बना लिया, जो मुझे दिया हुआ था उसमें मैंने log of two by log of three का रेशो बना लिया, log of two by log of three की मैंने वैल्यू निकाल ली, x ये जो हमने निकाला था ये वही वैल्यू थी, और उसको सब्सटीट्यूट कर दिया, सब्सटीट्यूट करके सिंप्लीफाई कर लीजिए, आंसर आ गया। तो ये जो बेस नहीं सेम है तो हम कैसे सिंप्लीफाई करें, उसके लिए बेस चेंज फॉर्मूला है।